नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. मौसम अपडेट, उत्तर भारत में सक्रिय होंगे तीन पश्चिमी विक्षोभ, आज से Haryana सहित इन राज्यों में आंधी के साथ बारिश, आईएमडी ने दिया ये अपडेट। उत्तर भारत के मैदानी राज्यों खासकर पंजाब, राजस्थान, Haryana, एनसीआर व दिल्ली में भीषण गर्मी से जल्द राहत मिलने वाली है। साथ ही तापमान में बड़ी गिरावट दर्ज होगी, क्योंकि एक के बाद एक मध्यम श्रेणी के पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से प्री मानसून गतिविधियां देखने को मिलेंगी। इस दौरान पचास से साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने और अंधड़ आंधी के साथ हल्की बूंदाबांदी, मध्यम बारिश या तेज बारिश के साथ कुछ एक स्थानों पर ओलावृष्टि की गतिविधियों की संभावना बन रही है। राहत भरी बारिश की बौछारें उत्तर भारत के बड़े हिस्से को भिगोने को तैयार है। प्री मानसून गतिविधियां और बारिश 16 जून से शुरू होंगी और 23 जून तक अलग अलग समय पर अलग अलग जगहों पर जारी रहेंगी। Haryana में पंचायत चुनाव को मिली हरी झंडी, जुलाई तक हो सकते हैं इलेक्शन। Haryana में पंचायत चुनाव होने का रास्ता साफ हो गया है। पंजाब और Haryana हाईकोर्ट ने Haryana सरकार को पंचायती राज संस्थानों के चुनाव कराने की अनुमति दे दी है। Haryana सरकार ने कहा है कि वो जल्द ही राज्य में पंचायत चुनाव करवाएगी। जुलाई या अगस्त तक राज्य में पंचायत चुनाव हो सकते हैं। अदालत ने कहा है कि चुनाव में देरी हो रही है, इसलिए हम चुनाव कराने की अनुमति देते हैं। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि पंचायती चुनाव को लेकर कोर्ट में याचिका दायर की गई थी, जिसके बाद आज कोर्ट ने कहा है कि याचिकाओं पर सुनवाई होती रहेगी, लेकिन सरकारें चाहें तो पंचायती चुनाव करवा सकते हैं। जून या जुलाई में पंचायती चुनाव हो सकते हैं। Haryana में ग्राम पंचायतों का कार्यकाल 23 फरवरी 2021 को समाप्त हो चुका है। Haryana बोर्ड ट्वेल्थ टॉपर चार सौ अट्ठानवे अंक लेकर रोहतक की काजल बनी Haryana की टॉपर, लेफ्टिनेंट बनने का सपना। गांव देहात की बेटियां भी किसी से कम नहीं है, वे मॉडर्न तरीके से विद्यालयों में पढ़ने वाले शहरी बच्चों को भी मात दे रही है। ऐसा ही एक उदाहरण पेश किया है रोहतक जिले के महम खंड के गांव निंदाना के KCM public senior secondary school की छात्रा काजल ने। काजल ने Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड की बारहवीं कक्षा की वार्षिक परीक्षा परिणाम में प्रदेश भर में प्रथम स्थान हासिल किया है। काजल ने पाँच सौ में से चार सौ अट्ठानवे अंक हासिल किए हैं। काजल कला संकाय की छात्रा है। काजल की इस उपलब्धि पर गांव में जश्न का माहौल है। प्रदेश भर में Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड के बारहवीं कक्षा के वार्षिक परीक्षा परिणाम में प्रथम स्थान पर रहने वाली छात्रा काजल ने बताया कि वह सेना में लेफ्टिनेंट बनकर देश की सेवा करना चाहती है। आटा चक्की संचालक की बेटे का कमाल, बारहवीं में चार सौ छियानवे अंक लेकर कुरुक्षेत्र की साक्षी प्रदेश में दूसरे स्थान पर, आईएएस बनने का सपना। Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा घोषित बारहवीं कक्षा के परिणाम में Baba Shravannath senior secondary school Pehowa की छात्रा साक्षी ने कॉमर्स संकाय में प्रदेश में दूसरा स्थान हासिल किया है। कॉमर्स में चार सौ छियानवे अंक प्राप्त कर साक्षी ने दिखा दिया कि बेटियां किसी से कम नहीं है। साक्षी ने बताया कि उसका लक्ष्य आईएएस बनना है। साक्षी आईएएस की तैयारी कर रही है। साक्षी की इस उपलब्धि पर उसके अभिभावकों ने खुशी का इजहार करते हुए कहा कि उन्हें अपनी बेटी होने पर गर्व है।
Haryana में गहरा सकता है पेट्रोल डीजल का संकट, पेट्रोलियम कंपनी ने शुरू की राशनिंग, तेल की कमी से ड्राई होने लगे हैं पंप। Haryana में पेट्रोल पंप तेल नहीं मिलने के कारण ड्राई होने लगे हैं। रिलायंस और नायरा के पेट्रोल पंप पर तेल नहीं मिल रहा है। एचपीसीएल, बीपीसीएल और इंडियन ऑयल के पेट्रोल पंपों पर भी 50 प्रतिशत कम तेल पहुँच रहा है। पेट्रोलियम पंपों की आपूर्ति करने वाली दो बड़ी कंपनियों हिंदुस्तान पेट्रोलियम और भारत पेट्रोलियम की ओर से पेट्रोल और डीजल की सप्लाई में कटौती करना शुरू कर दिया है। पेट्रोल की आपूर्ति पानीपत से होने लगी है, जबकि डीजल के लिए एडवांस पेमेंट जमा करा चुके डीलरों को पाँच दिन से डीजल नहीं मिल पा रहा है। हालात यही रहे तो पेट्रोल डीजल का संकट गहरा सकता है। पूरे प्रदेश में चार हज़ार पेट्रोल पंप तेल की कमी से जूझ रहे हैं, जिनमें से उन्नीस सौ पंप अकेले इंडियन ऑयल कंपनी के हैं। हर ज़िले से खबर है कि जितना पेट्रोल डीजल उन्हें मिलना चाहिए था, अब उसका आधा ही मिल पा रहा है। अगर तेल नहीं मिला तो दाम बढ़ने का अंदेशा है। हाल ही में बता दें कि राजस्थान में रिलायंस और एस्सार ने अपने पेट्रोल पंप बंद कर दिए हैं। इन दोनों कंपनियों के पेट्रोल पंप बंद होने से वहाँ दूसरी कंपनियों के पंपों पर भारी भीड़ उमड़ रही है। बता दें कि पेट्रोलियम कंपनियों को डीजल की बिक्री पर करीब सत्ताईस रुपए प्रति लीटर तक घाटा झेलना पड़ रहा है। जेपी नड्डा से मिले Haryana के सीएम मनोहर लाल खट्टर, निकाय चुनाव सहित कई मुद्दों पर हुई चर्चा। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने बुधवार को नई दिल्ली में भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री ने हाल ही में राज्य में दो सीटों पर हुए राज्यसभा चुनाव को लेकर पार्टी अध्यक्ष को तमाम अपडेट दी। भाजपा समर्थित उम्मीदवार कार्तिकेय शर्मा की जीत के उपरांत कांग्रेस ने चुनाव आयोग का दरवाज़ा खटखटाया था। इसके अलावा मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा को स्थानीय निकाय चुनाव को लेकर पार्टी की तैयारियों पर भी जानकारी दी। मुख्यमंत्री ने राज्य सरकार की योजनाओं की प्रगति का ब्यौरा भी जेपी नड्डा को दिया। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने नई दिल्ली में मीडिया के एक सवाल के जवाब में कहा कि अगर कुलदीप बिश्नोई की इच्छा भाजपा में आने की है तो उनका स्वागत है। अब वे कब शामिल होते हैं, ये उनके ऊपर निर्भर करता है। कुलदीप जब भी मुलाकात करना चाहेंगे, उनका स्वागत है। किसान की बेटी Haryana बोर्ड में टॉपर चार सौ पिचानवे अंक के साथ हिसार की श्रुति का प्रदेश में तीसरा स्थान हासिल। Tagore senior secondary school Narnaund की छात्रा श्रुति लाठर ने Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी की बारहवीं कक्षा में 500 में से चार सौ पिचानवे अंक लेकर पूरे प्रदेश में तीसरा स्थान हासिल किया है। साथ ही इतिहास रच दिया। गाँव बास निवासी श्रुति लाठर पुत्री चरण सिंह उर्फ़ बबलू ने बारहवीं कक्षा में टैगोर सीनियर सेकेंडरी स्कूल में पढ़ाई करते हुए यह मुकाम हासिल किया है। श्रुति के पिता किसान है, जबकि माता मुकेश गृहिणी है। श्रुति ने शहरी क्षेत्र के छात्रों को पटकनी देते हुए चार सौ पिचानवे अंक हासिल करके यह साबित कर दिया है कि ग्रामीण अंचल के छात्रों में प्रतिभा की कोई कमी नहीं है। वह स्कूल के अलावा हर रोज घर पर छह से सात घंटे तक पढ़ाई करती थी। Haryana निकाय चुनाव अपडेट, शहरी निकाय मंत्री ने जारी किया भाजपा का संकल्प पत्र, अवैध कॉलोनियाँ वैध करने सहित किए ये बड़े वादे। शहरी निकाय मंत्री कमल गुप्ता की अगुवाई में सेक्टर तीन स्थित भाजपा कार्यालय में संकल्प पत्र जारी किया गया। संकल्प में मुख्यतः सत्ताईस बिंदु हैं, जिन पर भाजपा प्रमुखता के साथ काम करेगी। कमल गुप्ता ने कहा कि भाजपा का संकल्प है कि Haryana की सभी नगर परिषद और नगर पालिका के क्षेत्र को स्वच्छ, सुंदर, हरा भरा व आत्मनिर्भर बनाकर देश के अग्रणी शहरों में शामिल करवाना तथा नगर परिषद व नगर पालिका के अंतर्गत आने वाले गाँव व कॉलोनियों में विकास कार्यों में तेजी लाना व उन्हें मूलभूत सुविधाएं देकर और सुदृढ़ बनाना है। शहरी निकाय मंत्री कमल गुप्ता ने बताया कि राज्य के नगर परिषद व नगर पालिका के अंतर्गत आने वाले सभी क्षेत्रों के शहरों में जितने भी अवैध कॉलोनियां बनी हैं और जिनमें काफी आबादी हो चुकी है, उनको नियमित किया जाएगा। साथ ही पार्कों का नवीनीकरण, खेल उपकरण व जिम और झूले लगवाए जाएंगे। छोटी सरकार को मजबूती देने के साथ साथ मूलभूत सुविधाएं भी मुहैया करवाई जाएंगी। इनमें बिजली, पानी व सफाई मुख्य है। अग्निपथ योजना, सेना में सेवाएं देने के बाद युवाओं को सरकारी नौकरी में मिलेगी छूट, Haryana के सीएम का बड़ा ऐलान। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने अग्निपथ योजना के लिए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह का धन्यवाद करते हुए कहा कि अग्निपथ योजना से नौजवानों के लिए रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। इससे Haryana के युवाओं को काफी फायदा होगा। प्रदेश का युवा देश सेवा करने का जज्बा रखता है। देश की सेना में सबसे ज्यादा संख्या हमारे युवाओं की है। नई भर्ती योजना से उनको न केवल देश सेवा का मौका मिलेगा बल्कि नौकरी भी मिल सकेगी। फिर नए भारत के निर्माण में अधिक उपयोगी बनेंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस साल छियालीस हजार अग्निवीरों की भर्ती की जाएगी। इसके लिए भर्ती रैलियां आगामी नब्बे दिनों में शुरू हो जाएंगी। उन्होंने कहा कि इस सेवा को पूरा करने वाले युवाओं को Haryana सरकार नौकरी एवं अन्य कार्यों में वरीयता देगी। खुशखबरी, Haryana में 20 साल से जमीन पर काबिज लोगों को मिलेगा मालिकाना हक, सीएम खट्टर ने की ये घोषणा। सबसे पहले गरीब का उत्थान करना हमारा लक्ष्य है। यह बात मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने उनके आवास स्थित संत कबीर कुटीर पर लगाए गए जनता दरबार में प्रदेश भर से आए नागरिकों को आश्वस्त करते हुए कही। जनता दरबार में घुमंतु जाति के प्रतिनिधियों ने मुख्यमंत्री के समक्ष अपनी समस्याएं व्यक्त करते हुए कहा कि उन्हें स्थायी आवास प्रदान किया जाए। इस पर मुख्यमंत्री ने कहा कि इकतीस मार्च दो हजार तक जिस जमीन पर घुमंतु जाति के लोगों को रहते हुए बीस साल हो चुके हैं और उनके पास किसी भी प्रकार का कोई प्रमाण मौजूद है तो उन्हें दो सौ गज तक की जमीन जिस पर वह काबिज है उनसे कुछ भुगतान लेकर वह जमीन उनके नाम कर दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि Haryana में अति गरीब परिवारों का उत्थान कर उन्हें मुख्य धारा में लाना राज्य सरकार का मुख्य उद्देश्य है। अग्निपथ योजना पर विपक्ष ने उठाए सवाल, भूपेंद्र हुड्डा और अभय चौटाला ने कही ये बड़ी बातें। सेना भर्ती के लिए बनाई गई अग्निपथ योजना को लेकर Haryana में विपक्ष ने सवाल उठाए हैं। पूर्व मुख्यमंत्री व नेता प्रतिपक्ष चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने इस योजना को न तो देश हित में और न ही नौजवानों के हित में बताया और सरकार से अनुरोध किया कि इस पॉलिसी पर पुनः विचार करें। साथ ही इसे तर्कसंगत बनाते हुए चार साल बाद सेना से निकाले गए जवानों को स्थायी जॉब देने की नीति लेकर आए। उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि सरकार वेतन, पेंशन, ग्रेच्युटी का पैसा बचाने और सैन्य बल की क्षमता को घटाकर आधा करने की नीयत से देश की सुरक्षा के साथ समझौता कर रही है। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने मांग करी कि सरकार पिछले तीन वर्षों में ओवरेज हो चुके युवाओं को आयु सीमा में छूट देने पर भी विचार करे। वहीं दूसरी तरफ इनेलो के प्रधान महासचिव एवं ऐलनाबाद के विधायक अभय सिंह चौटाला ने कहा कि यह सदियों से चली आ रही सेना की मजबूत और सुदृढ़ कार्यप्रणाली को खत्म करने वाली योजना है। इस योजना के तहत युवाओं को ठेके पर नियुक्त किया जाएगा और फिर चार साल बाद उन्हें हटा दिया जाएगा, जो देश के युवाओं के भविष्य के साथ सरासर खिलवाड़ है। केंद्र की भाजपा सरकार को अपने इस सैनिक विरोधी फैसले पर पुनर्विचार करना चाहिए और अग्निपथ जैसी घातक योजना लागू करने के बजाय सेना की नियमित भर्ती करनी चाहिए। एनआईओएस ने दसवीं और बारहवीं कक्षा का रिजल्ट किया जारी। देश के सबसे बड़े ओपन स्कूल यानी एनआईओएस ने दसवीं और बारहवीं के नतीजे जारी कर दिए हैं। बोर्ड ने परीक्षा परिणाम जारी करते हुए कहा है कि इस बार दसवीं का रिजल्ट पचास दशमलव पाँच तीन फीसदी, वहीं बारहवीं का रिजल्ट बावन दशमलव दो तीन फीसदी रहा है। बता दें कि एनआईओएस देश का सबसे बड़ा ओपन स्कूल बोर्ड है, जिसमें हर साल देश भर से लाखों बच्चे दसवीं और बारहवीं में एडमिशन लेते हैं। NIOS result online N I O S dot A C dot in और result dot N I O S dot A C dot in पर देखा जा सकता है। वहीं एनआईओएस ने और जानकारी देते हुए कहा कि एनआईओएस साल में दो बार परीक्षा लेता है। दसवीं और बारहवीं की अगली परीक्षा अक्टूबर से नवंबर 2022 के बीच ली जाएगी। पीएम किसान योजना अपडेट, बारहवीं किस्त आने से पहले करना होगा ये काम, नहीं तो अटक जाएगा पैसा। केंद्र सरकार जल्द ही अगली किस्त के पैसे जारी करने का इरादा कर रही है। अगर आप चाहते हैं कि किस्त के पैसे बिना किसी रुकावट के खाते में आ जाएं, तो इसके लिए अपना ई केवाईसी जल्द से जल्द कंप्लीट करवाने के बाद फायदा ले सकते हैं। गौरतलब है कि अब तक इस योजना की ग्यारह किस्तों के पैसे जारी किए जा चुके हैं। ऐसे में अगर आप भी इस योजना के लाभार्थी होने जा रहे हैं तो आप अगली किस्त का इंतजार कर रहे हैं तो आपको इकतीस जुलाई दो हज़ार बाईस से पहले अपनी ई केवाईसी जरूर करवानी होगी, नहीं तो आपके पैसे अटकने जा रहे हैं। दस सेकंड में डाउनलोड होगी दो जीबी की मूवी। 5G service अगले साल तक हो सकती है लॉन्च। यह मौजूदा 4G से 10 गुना तेज होगी। स्पेक्ट्रम नीलामी कैबिनेट से मंजूर। केंद्रीय कैबिनेट ने देश में 5G spectrum की नीलामी को मंजूरी दे दी है। दूरसंचार मंत्रालय के प्रस्ताव के मुताबिक स्पेक्ट्रम को अगले 20 साल के लिए नीलाम किया जाएगा। नीलामी में सफल रहने वाली कंपनी इसके जरिए 5G service मुहैया करा सकेगी। यह मौजूदा 4G service से दस गुना ज्यादा तेज होगी। हालांकि अभी तक देश में 5G service शुरू होने की तारीख तय नहीं हो पाई है, लेकिन सरकार के मैंडेट के हिसाब से जो भी कंपनी स्पेक्ट्रम खरीदती है उसको छह महीने से लेकर एक साल के अंदर सर्विस शुरू करनी होगी। कई टेलीकॉम ऑपरेटर अपनी तैयारी पूरी कर चुके हैं। ऐसे में स्पेक्ट्रम खरीदने के तीन से छह महीने के अंदर सर्विस शुरू कर सकते हैं। बता दें कि 5G network में बीस जीबीपीएस तक डेटा डाउनलोड की स्पीड मिल सकती है। बीएसएफ में निकली वैकेंसी, दसवीं पास कैंडिडेट्स 11 जुलाई तक कर सकेंगे आवेदन, एक लाख बारह हजार रुपए तक मिलेगी सैलरी। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी बीएसएफ में नौकरी कर देश की सेवा करने का एक सुनहरा मौका आया है। बीएसएफ में सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल के 110 पदों पर भर्तियां निकली हैं। ग्रुप बी और ग्रुप सी के अंतर्गत आने वाली ये भर्तियां बीएसएफ के एसएमटी यानी वर्कशॉप के लिए की जाएंगी, जिसके लिए दसवीं पास से लेकर ग्रेजुएट कैंडिडेट्स उम्मीदवार ग्यारह जुलाई दो तक बीएसएफ की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। भर्ती परीक्षा में अभ्यर्थियों का चयन लिखित परीक्षा, फ़िज़िकल परीक्षा और मेडिकल टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। सिलेक्ट होने वाले उम्मीदवारों को पे मैट्रिक्स के लेवल छह के अनुसार सैलरी दी जाएगी, जो पैंतीस हजार चार सौ रुपए से लेकर एक लाख बारह हजार चार सौ रुपए तक होगी। जबकि कांस्टेबल के पद पर सिलेक्ट होने वाले उम्मीदवारों को पे मैट्रिक्स तीन के अनुसार इक्कीस हजार सात सौ रुपए से लेकर उनहत्तर हजार सौ रुपए तक की सैलरी दी जाएगी। उम्मीदवार की न्यूनतम आयु अठारह साल और अधिकतम आयु पच्चीस साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi news. नमस्कार।